जीके मस्ती एमएस में आपका स्वागत है। एनसीईआरटी भारत के भूगोल में जो पहला भाग पांचवें लेसन का मृदा से हुआ, मिट्टी से हुआ, उसका दूसरा भाग आज डालने जा रहे हैं, जिसमें आप मृदाओं के वर्गीकरण पर चर्चा करेंगे। मृदाओं का वर्गीकरण। देखिए, प्राचीन काल में मृदा को दो वर्गों में बांटा जाता था, नंबर एक उर्वरक और नंबर दो ऊसर, यानी उपजाऊ और अनुपजाऊ, बाकी प्रकार नहीं थे। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के तत्वावधान में राष्ट्रीय मृदा सर्वेक्षण ब्यूरो एवं भूमि उपयोग आयोजन संस्थान द्वारा भारतीय मृदाओं पर बहुत से अध्ययन किए गए। मृदा अध्ययन एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इसे तुलनात्मक बनाने के प्रयासों के अंतर्गत आईसीएआर यानी वही भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को ही अंग्रेजी में कहते हैं आईसीएआर। तो प्रयासों के अंतर्गत आईसीएआर ने भारतीय मृदाओं को उनकी प्रकृति और उनके गुणों उनके गुणों के आधार पर वर्गीकृत किया है, जो संयुक्त राज्य अमेरिका के कृषि विभाग के मृदा वर्गीकरण पद्धति पर आधारित है। एक आता है मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना। 19 फरवरी 2015 को राजस्थान के सूरतगढ़ में मिट्टी की खराब होती गुणवत्ता की जांच करने तथा कृषि उत्पादकता को बढ़ाने हेतु मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना की शुरुआत की गई। इस योजना में 75 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार वहन करेगी। इस योजना का ध्येय वाक्य स्वस्थ धरा खेत हरा। इस योजना का ध्येय वाक्य स्वस्थ धरा खेत हरा। कभी कभी पूछा जाएगा कि मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना का ध्येय वाक्य क्या है, तो स्वस्थ धरा खेत हरा है। इस कार्ड का प्रत्येक चार वर्ष पर नवीनीकरण होगा। मृदा स्वास्थ्य कार्ड के द्वारा मिट्टी की मौजूदा पोषक तत्व की स्थिति और फसल की दृष्टि से पोषक तत्वों और उर्वरकों की आवश्यकता की सिफारिश की जाएगी। इसका उद्देश्य उपयुक्त संसाधनों के उपयोग के द्वारा उत्पादकता में सुधार लाना व किसानों की स्थिति को सुधारना है। कार्ड और प्रस्तावित खाद के लिए ऑनलाइन आवेदन हेतु एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर विकसित किया गया है तथा इसे प्रारंभ भी किया जा चुका है। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी आईसीएआर द्वारा संरचनात्मक मिट्टी और खनिज मिट्टी के रंग एवं संसाधनात्मक महत्व को ध्यान में रखते हुए भारतीय मिट्टी को आठ वर्गों में विभाजित किया गया है। कितने भागों में? आठ भागों में। कौन कौन आठ भाग हैं? जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल एवं पीली मृदा, लैटराइट मृदा, शुष्क मृदा, लवणीय मृदा, पीटमय मृदा। जलोढ़ मृदा, काली मृदा, लाल एवं पीली मृदा, लैटराइट मृदा, शुष्क मृदा, लवणीय मृदा और पीटमय मृदा। तो ये आठ प्रकार की मृदाएं हैं। जलोढ़ मृदा पहले देख लीजिएगा।
देखिए, जलोढ़ या दोमट मृदा एक ही बात होती है, इंग्लिश में इसको एलिवियल सॉइल कहते हैं। देखिए, यह उत्तरी मैदानों और नदी घाटियों में भारत के सर्वाधिक क्षेत्रों पर पाई जाने वाली मृदा है, जो देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग 40% भाग यानी 15 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर ढके हुए है। मतलब देश के कुल क्षेत्रफल के लगभग 40% भाग यानी 15 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्र पर क्षेत्र ढके हुए हैं। यह पंजाब से असम तक के विशाल मैदानी भाग के साथ साथ नर्मदा, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी की घाटियों एवं केरल के तटवर्ती भागों में विस्तृत है। ये निक्षेपित मृदाएं हैं जिन्हें नदियों और सरिताओं ने अपरदित किया है। यह मृदा हिमालय के तीन महत्वपूर्ण नदी तंत्रों सिंधु, गंगा, ब्रह्मपुत्र एवं सहायक नदियों द्वारा लाए गए निक्षेपों से बनी है, जो एक सकरे गलियारे के द्वारा राजस्थान से गुजरात तक फैली है। प्रायद्वीपीय प्रदेश में ये पूर्वी तट की नदियों के डेल्टाओं और नदियों की घाटियों में पाई जाती है। पूर्वी तटीय मैदान विशेषकर महानदी, गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों के डेल्टा भी जलोढ़ मृदा से बने हैं। जलोढ़ मृदाओं का रंग हल्के धूसर से राख धूसर जैसा होता है। इसका रंग निक्षेपण की गहराई, जलोढ़ के गठन और निर्माण में लगने वाली समयावधि पर निर्भर करता है। जलोढ़ मृदा की उर्वरकता अधिक होती है, इसीलिए जलो जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्रों में गहन कृषि की जाती है। इस क्षेत्र में जनसंख्या घनत्व भी अधिक पाया जाता है। जलोढ़ मृदाएं गठन में बलुई दोमट से चिकनी होती हैं। इस मिट्टी में पोटास, फास्फोरिक अम्ल, चूना तथा जैविक पदार्थ प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, किंतु इनमें नाइट्रोजन तथा ह्यूमस तत्व बहुत कम पाया जाता है। इस मिट्टी की परिच्छेदिका उच्च भूमियों में अपरिपक्व एवं निम्न निम्न भूमियों में परिपक्व होती है। पश्चिम से पूर्व की ओर इनमें बालू की मात्रा घटती जाती है। इस मृदा में रेत, गाद और मृत्तिका के विभिन्न अनुपात पाए जाते हैं। बलुई दोमट मृदा की जलधा जलधारण क्षमता सबसे कम होती है, क्योंकि इसमें रेत के कण भारी मात्रा में पाए जाते हैं। सामान्यतः दोमट मिट्टी में 40 प्रतिशत बालू के कण, 40 प्रतिशत चिकने कण एवं 20 प्रतिशत गाद पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी में यानी दोमट मिट्टी में 40 प्रतिशत बालू के कण और 40 प्रतिशत चिकने कण और 20 प्रतिशत गाद पाई जाती है। जलोढ़ मिट्टी चावल, गेहूं, गन्ना, जूट, कपास, तिलहन, फल एवं सब्जियों की कृषि के लिए उपयुक्त होती है। सूखे क्षेत्र की मृदाएं अधिक क्षारीय होती हैं। निम्न और मध्य गंगा के मैदान एवं ब्रह्मपुत्र घाटी में ये मृदाएं अधिक दोमटी और मृडलय मृडमय होती है।
गंगा के ऊपरी और मध्यवर्ती मैदान में बांगर यानी पुरानी जलोढ़ और खादर यानी नई जलोढ़ नाम की दो भिन्न मृदाएं विकसित हुई हैं। बांगर क्या होती है? पुरानी जलोढ़क यानी पुरानी कछारी मृदा जो अपरदन से प्रभावित होती है बांगर कहलाती है। इसका जमाव बाढ़कृत मैदानों से दूर होता है। इसमें कंकर तथा शुद्ध कैल्शियम कार्बोनेट की ग्रंथियों की मात्रा ज़्यादा होती है। इस मृदा का रंग पीला रक्त के समान रक्ताभ भूरा होता है। शुष्क क्षेत्रों में इन मिट्टियों में लवणीयता तथा क्षारीयता के निक्षेप भी मिलते हैं, जिन्हें रेह कहा जाता है। बांगर के निर्माण में चीका मिट्टी का प्रमुख योगदान रहता है। कहीं कहीं दोमट या रेतीली दोमट मिट्टी भी मिलती है। इस मिट्टी की उर्वरता बनाए रखने के लिए भारी मात्रा में उर्वरकों की आवश्यकता होती है। तो ये तो हुई बांगर मिट्टी। अब खादर क्या है? या प्रतिवर्ष बाढ़ों के द्वारा निक्षेपित होने वाला नया जलोढ़क है जलोढ़क है जिसमें बारीक गाद की अधिकता के कारण मृदा की उर्वरता बढ़ जाती है। इसमें बांगर मृदा की तुलना में ज़्यादा बारीक कण पाए जाते हैं। खादर और बांगर मृदाओं में कंकड़ भी पाए जाते हैं। तो ये तो ही जलोढ़ मिट्टी, ये तो ही जलोढ़ मिट्टी। अगला है काली मिट्टी। क्या होती है काली मिट्टी? भारत में काली मृदा का निर्माण ज्वालामुखी विस्फोट से निकलने निकले लावा के ठंडे होने के उपरांत बेसाल्ट लावा के अपक्षय यानी टूटने फूटने से हुआ है, इसीलिए इसे लावा मिट्टी भी कहते हैं। मालवा का पठार इसी दक्कन ट्रैप की काली मिट्टी क्षेत्र के अंतर्गत आता है। गोदावरी और कृष्णा नदियों के ऊपरी भागों और दक्कन के पठार के उत्तरी पश्चिमी भाग में गहरी काली मृदा पाई जाती है। ये मृदाएं दक, दक्कन ट्रैप के ऊपरी भागों में विशेष रूप से गुजर गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र, उड़ीसा के दक्षिणी क्षेत्र, कर्नाटक के उत्तरी जिलों, आंध्र प्रदेश के दक्षिणी एवं समुद्री तटीय क्षेत्र, तमिलनाडु के सलेम, रामनाथपुरम, कोयम्बटूर एवं तिरुनेलवेली जिलों, राजस्थान के बूंदी एवं टोंक जिलों में छत्तीसगढ़ के पठारी क्षेत्र तक फैली हैं। रासायनिक दृष्टि से काली मृदा में रासायनिक दृष्टि से काली मृदा में लोहा, चूना, कैल्शियम कार्बोनेट, पोटास, एल्युमिनियम एवं मैग्नीशियम कार्बोनेट प्रचुर मात्रा में तथा नाइट्रोजन, फास्फोरस और जैविक पदार्थों की कमी पाई जाती है। आमतौर पर काली मृदाएं मृण्मय, गहरी और अपारगम्य होती हैं।
ये मृदाएं गीली होने पर फूल जाती हैं तथा चिपचिपी हो जाती हैं। सूखने पर ये सिकुड़ जाती हैं। इस प्रकार शुष्क ऋतु में इन मृदाओं में चौड़ी दरारें पड़ जाती हैं। इस समय ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे इनमें स्वतः जुताई हो गई हो। या बहुत महीन कण अर्थात मृत्तिका से बनी है, जिसकी नमी धारण करने की क्षमता बहुत अधिक होती है। नमी के धीमे धीमे अवशोषण और नमी के क्षय की इस विशेषता के कारण काली मृदा में एक लंबी अवधि तक नमी बनी रहती है। इसके कारण विशेष रूप से वर्षा अधीन फसलों को शुष्क ऋतु में भी नमी मिलती रहती है तथा वो फलती फूलती रहती है। इस मिट्टी का काला रंग टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट एवं जीवाश्म की उपस्थिति के कारण होता है। काली मिट्टी का काला रंग टिटेनीफेरस मैग्नेटाइट एवं जीवाश्म की उपस्थिति के कारण होता है। इस मिट्टी का रंग गहरे काले से लेकर हल्के काले तथा चेस्ट नट यानी भूरी मिट्टी तक होता है। काली मृदा कपास की खेती के लिए उचित समझी जाती है, इसीलिए इसे काली कपासी मृदा के नाम से भी जाना जाता है। अगली मिट्टी है लाल एवं पीली मृदा। लाल एवं पीली मृदा का निर्माण आ, इसका निर्माण जलवायविक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप रवेदार एवं कायांतरिक शैलों के विघटन एवं वियोजन से होता है। इस मिट्टी में लोहा एवं सिलिका की प्रधानता होती है। इस मिट्टी में लोहा एवं सिलिका की प्रधानता होती है। इस मृदा का लाल रंग लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है। लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, लेकिन जलयोजित रूप में यह पीली दिखाई पड़ती है, इसीलिए इस मृदा को लाल और पीली मृदा कहा जाता है। लाल मृदा का विकास दक्कन के पठार के पूर्वी एवं दक्षिणी भाग में कम वर्षा वाले उन क्षेत्रों में हुआ है जहां रवेदार आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं। पश्चिमी घाट के गिरिपाद क्षेत्र की एक लंबी पट्टी में लाल दोमट मृदा पाई जाती है। पीली और लाल मृदाएं उड़ीसा और छत्तीसगढ़ के कुछ भागों में एवं मध्य गंगा के मैदान के दक्षिणी भागों में पाई जाती हैं। यह अम्लीय प्रकृति की मृदा होती है। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस एवं ह्यूमस की कमी होती है। यह मृदा प्रायः अनुर्वर यानी बंजर भूमि के रूप में पाई जाती है। उच्च भूमियों में इन मिट्टियों की परत महीन होती है तथा ये बजरी युक्त, बलुई, पथरीली एवं छिद्र युक्त होती हैं। इसीलिए बाजरे जैसी खाद्यान्न फसलों के लिए उपयुक्त होती हैं, किंतु निम्न भूमियों तथा घाटियों में ये समृद्ध, गहरी, उर्वर और गहरे रंग की होती हैं तथा कपास, गेहूं, दाल, तंबाकू, ज्वार, अलसी, मोटे अनाज, आलू तथा फलों की खेती के लिए उपयुक्त होती हैं। भारत में यह मिट्टी तमिलनाडु, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एवं मध्य प्रदेश के पूर्वी भाग, छत्तीसगढ़, उड़ीसा तथा झारखंड के व्यापक क्षेत्रों में तथा पश्चिम बंगाल, दक्षिणी उत्तर प्रदेश तथा राजस्थान के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। तो ये तो लाल और पीली मृदा हुई। नेक्स्ट मृदा है लेटराइट मृदा। लेटराइट एक लैटिन शब्द है, letter L A T E R से बना है। लेटराइट एक लैटिन शब्द लेटर से बना है जिसका शाब्दिक अर्थ ईंट होता है। इस मृदा का प्रयोग ईंट बनाने में भी किया जाता है। इसका निर्माण मानसूनी जलवायु की आर्द्रता एवं शुष्कता में क्रमिक परिवर्तन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न विशिष्ट परिस्थितियों में होता है। इसमें आयरन एवं सिलिका की बहुलता होती है। वर्षा के साथ चूना और सिलिका निक्षालित हो जाते हैं तथा लोहे के ऑक्साइड और एल्युमिनियम के यौगिक से भरपूर मृदाएं शेष रह जाती हैं। लेटेराइट मृदा उच्च तापमान और अत्यधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में विकसित होती है, जो उष्णकटिबंधीय भारी वर्षा के कारण तीव्र निक्षालन का परिणाम है। ये आर्द्र प्रदेशों की अपक्षलित मृदाएं हैं। कणों के आकार पर लेटराइट मिट्टियां तीन प्रकार की होती हैं: भूजलीय लेटराइट, गहरी लाल लेटराइट और श्वेत लेटराइट। कणों के आधार पर लेटराइट मिट्टियां तीन प्रकार की होती हैं: भूजलीय लेटराइट, गहरी लाल लेटराइट, श्वेत लेटराइट। गहरी लाल लेटराइट में लौह ऑक्साइड एवं पोटास की बहुलता होती है। इसकी उर्वरता कम होती है, लेकिन निचले भाग में कुछ खेती की जाती है। सफ़ेद लेटराइट की उर्वरता सबसे कम होती है तथा को कोओलिन के कारण इसका रंग सफ़ेद होता है। भूमिगत जलवायु लेटराइट काफ़ी उपजाऊ होती है क्योंकि वर्षा काल में लौह ऑक्साइड जल के साथ घुलकर नीचे चले जाते हैं। लेटेराइट मृदा का लाल रंग लोहे के ऑक्साइड के कारण होता है। ये मिट्टियाँ सामान्यतः लोहे और एल्युमिनियम में समृद्ध होती हैं, जबकि इनमें नाइट्रोजन, चूना एवं जैविक पदार्थों की कमी होती है। इस मृदा में ह्यूमस की मात्रा कम पाई जाती है क्योंकि इन क्षेत्रों में तापमान व वर्षा की मात्रा अधिक होने के कारण क्षारीय तत्व व ह्यूमस जल के साथ घुलकर नीचे चले जाते हैं।
ये प्रायः कम उर्वरता वाली मिट्टियाँ हैं, किंतु उर्वरकों के प्रयोग से इनमें कपास, चावल, रागी, गन्ना, दाल, चाय, कहवा और काजू आदि की कृषि की जाती है। यह मृदा चाय एवं इलायची की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल की लाल लैटेराइट मृदा काजू की फसल के लिए अधिक उपयुक्त है। मृदा संरक्षण की उचित तकनीक अपनाकर इस मृदा में कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में चाय और कॉफ़ी उगाई जाती है। इस मृदा का विकास मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार के ऊँचे क्षेत्रों में हुआ है, जो मुख्य तौर पर सह्याद्रि, पूर्वी घाट, राजमहल पहाड़ियाँ, सतपुड़ा, विंध्य तथा महाराष्ट्र, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, असम एवं मेघालय के पहाड़ी क्षेत्रों में पाई जाती है। अगली मृदा है शुष्क मृदा। क्या होती है शुष्क मृदा? शुष्क मृदाओं का रंग लाल से लेकर किशमिशी तक होता है। ये सामान्यतः संरचना में बलुई और प्रकृति में लवणीय होती है। कुछ क्षेत्रों की मृदाओं में नमक की मात्रा इतनी अधिक होती है कि इनके पानी को वाष्पीकृत करके नमक प्राप्त किया जाता है। शुष्क जलवायु, उच्च तापमान एवं तीव्र गति से वाष्पीकरण के कारण इन मृदाओं में नमी और हुमस की मात्रा कम होती है। इनमें नाइट्रोजन अपर्याप्त और फास्फेट सामान्य मात्रा में होता है तथा नीचे की ओर चूने की मात्रा में वृद्धि होने के कारण निचले संस्तरों में कंकड़ों की परत पाई जाती है। मृदा की तली संस्तर में कंकड़ों की परत के बनने के कारण पानी का रिसाव सीमित हो जाता है। इसीलिए सिंचाई किए जाने पर इन मृदाओं में पौधों की सतत वृद्धि के लिए पर्याप्त नमी हमेशा उपलब्ध रहती है। ये मृदाएँ विशिष्ट शुष्क स्थल आकृति वाले पश्चिमी राजस्थान में विकसित हुई हैं। ये मृदाएँ अनुर्वर हैं क्योंकि इनमें ह्यूमस और जैव पदार्थ कम मात्रा में पाए जाते हैं। अगली मृदा है मरुस्थली मृदा। मरुस्थली मृदाओं का रंग लाल और भूरा होता है, जो आमतौर पर रेतीली से बजरी युक्त और लवणीय होती हैं। इनमें जैविक पदार्थ तथा नाइट्रोजन की कमी एवं कैल्शियम कार्बोनेट की भिन्न मात्रा पाई जाती है। इन मृदाओं में नाइट्रोजन, ह्यूमस और नमी की मात्रा कम होती है। मृदा की सतह के नीचे कैल्शियम की मात्रा बढ़ती चली जाती है। नीचे की परतों में चूने के कंकड़ की सतह पाई जाती है, जिसके कारण मृदा में जल अंतःशयन अवरुद्ध हो जाता है। इस मृदा को अच्छे तरीके से सिंचित करके कृषि योग्य बनाया जा सकता है, जैसा कि पश्चिमी राजस्थान में हो रहा है। इन मिट्टियों का विस्तार <coughs> राजस्थान, सौराष्ट्र, कच्छ, हरियाणा और दक्षिणी पंजाब में है। वन मृदाएँ। वन मृदाएँ क्या होती हैं? ये मिट्टियाँ तीन हज़ार मीटर से इकतीस सौ मीटर के बीच हिमालय में शंकुधारी वन क्षेत्रों में पाई जाती हैं। इनके कुछ जमाव <coughs> सह्याद्रि पूर्वी घाट और तराई क्षेत्र में भी देखे जाते हैं। यहाँ पर धरातल पेड़ पौधों की पत्तियों आदि से ढका होता है। इनके सड़ने गलने से ऊपरी भाग में मिट्टियों का रंग काला हो जाता है, जो नीचे की ओर धूसर भूरा या धूसरा लाल में परिणत हो जाता है। ये मिट्टियाँ पौध पोषक में संपन्न होती हैं, परंतु इनमें पोटास, फास्फोरस एवं चूने की कमी पाई जाती है। इनमें अम्लीय दशाओं में पाटजोल से लेकर कम अम्लीय या निरपेक्ष दशाओं में भूरी मिट्टी के बीच परिवर्तन देखा जाता है। इनमें चाय, कहवा, मसालों के अतिरिक्त गेहूं, चावल, मक्का, जौ आदि का उत्पादन किया जाता है। अगली मृदा है पर्वतीय मृदा। पर्वतीय मृदा दो प्रकार की होती है, दोमट पॉडजोल और उच्च स्थानीय। पर्वतीय मृदाएं जटिल होती हैं। इनमें अत्यधिक विधि विधिवत विविधता मिलती है। इनमें अत्यधिक विविधता मिलती है। यह नदी द्रोणियों और निम्न ढलानों पर ढलानों पर जलोढ़ मृदा के रूप में पाई जाती हैं। ऊंचे भागों पर अपरिपक्व मृदा या पथरीली मृदा के रूप में पाई जाती हैं। पर्वतीय ढालों पर विकसित होने के कारण इस मिट्टी की परत पतली होती है। पर्वतीय भागों में भू आकृति, भूवैज्ञानिक, वानस्पतिक एवं जलवायु दशाओं की विविधता एवं जटिलता के कारण यहाँ एक ही तरह की मृदा के बड़े बड़े क्षेत्र नहीं मिलते। इस मिट्टी में जीवाश्म की अधिकता होती है। ये जीवाश्म अधिकतर अन अनपघटित होते हैं। फलस्वरूप ह्यूमिक अम्ल का निर्माण होता है तथा मिट्टी अम्लीय हो जाती है। इस मिट्टी में पोटास, फास्फोरस एवं चूने की कमी होती है, इसीलिए मिट्टी की उर्वरा शक्ति कम होती है। खड़े ढाल वाले उच्चावच प्रदेश मृदा विहीन होते हैं। इस मृदा के विभिन्न प्रदेशों में अलग अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं, जैसे चावल नदी घाटियों में, फलों के बाग ढलानों पर और आलू लगभग सभी क्षेत्रों में पैदा किया जाता है। ढालों पर स्थित होने के कारण यह मिट्टी बागानी फसलों एवं फलों की कृषि के लिए विशेष रूप से उपयोगी है। भारत में चाय, कहवा, मसाले एवं फलों की कृषि इसी मृदा में की जाती है। अगली है लवणी लवणीय मृदाएं। लवणीय मृदाएं ऐसी मृदाओं को ऊसर मृदाएं भी कहते हैं। लवणीय मृदाओं में सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है। लवणीय मृदाओं में सोडियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम का अनुपात अधिक होता है, अतः ये अनुर्वर होती हैं तथा इनमें किसी भी प्रकार की वनस्पति नहीं उगती। मुख्य रूप से शुष्क जलवायु और खराब अपवाह के कारण इनमें लवणों की मात्रा बढ़ती जाती है। इनकी संरचना बलुई से लेकर दोमटी तक होती है। इनमें नाइट्रोजन और चूने की कमी होती है। ये मृदाएँ शुष्क एवं अर्ध शुष्क तथा जलाक्रांत क्षेत्रों में पाई जाती हैं। इसका अधिकतर प्रसार पश्चिमी गुजरात, पूर्वी तट के डेल्टाओं और पश्चिम बंगाल के सुंदरबन क्षेत्रों में होता है। कच्छ के रण में दक्षिण पश्चिमी मानसून के साथ नमक के कण आते हैं, जो एक पपड़ी के रूप में ऊपरी सतह पर जमा हो जाते हैं। डेल्टाई प्रदेश में समुद्री जल के भर जाने से इन मृदाओं के विकास को बढ़ावा मिलता है। अत्यधिक सिंचाई वाले गहन कृषि के क्षेत्रों में, विशेष रूप से हरित क्रांति वाले क्षेत्रों में, उपजाऊ जलोढ़ मृदाएँ भी लवणीय होती जा रही हैं। शुष्क जलवायु वाली दशाओं में अत्यधिक सिंचाई केशिका क्रिया को बढ़ावा देती है। इसके परिणाम स्वरूप नमक ऊपर की ओर बढ़ता है तथा मृदा की सबसे ऊपरी परत में नमक जमा हो जाता है। केशिका क्रिया के परिणाम स्वरूप इन क्षेत्रों में सोडियम, कैल्शियम एवं मैग्नीशियम के लवण धरातल पर एक सफ़ेद परत के रूप में दिखाई पड़ने लगते हैं। भारत में सर्वाधिक लवण प्रभावी क्षेत्र गुजरात में है। लवण प्रभावी मृदा को लवणीय, क्षारीय एवं तटीय लवणीय में विभाजित किया जाता है। लवण प्रभावी मृदा को लवणीय, क्षारीय एवं तटीय लवणीय में विभाजित किया जाता है। भारत में सर्वाधिक लवणीय मृदा वाले क्षेत्रों का अवरोही क्रम इस प्रकार है: गुजरात, हरियाणा एवं उत्तर प्रदेश। गुजरात सबसे ज़्यादा, उससे कम हरियाणा और उससे कम उत्तर प्रदेश। मृदा का लवणीकरण मृदा में एकत्रित सिंचित जल के वाष्पीकृत होने से पीछे छूटे नमक और खनिजों से उत्पन्न होता है। सिंचित भूमि पर मृदा के लवणीकरण लवणीकरण होने के कारण मृदाएँ अपारगम्य हो जाती हैं। मृदा में लवणता की मात्रा पता लगाने के लिए चालकता मापी का प्रयोग किया जाता है। चालकता मापी का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के क्षेत्रों में विशेष रूप से पंजाब और हरियाणा में लवणता की समस्या से निपटने के लिए चूना या जिप्सम के प्रयोग और लवण रोधी फसलों जैसे बरसीम, चावल, गन्ना की खेती करने की सलाह दी जाती है। मुख्य रूप से शुष्क जलवायु और खराब अपवाह के कारण इनमें लवणों की मात्रा बढ़ती जाती है। लवणी व क्षारीय मृदा स्थानीय इसके नाम हैं। कोई रेह कहता है, कोई कल्लर कहता है, कोई रकार कहता है, कोई ऊसर कहता है, कोई कार्ल कहता है, कोई चापेन कहता है। ये लवणी व क्षारीय मृदा के नाम है स्थानीय। कौन कौन? रेह, कल्लर, रकार, ऊसर, कार्ल, चापेन। अब अगली मिट्टी है पीट में मृदाएँ। पीट में मृदाएँ।
नदी डेल्टा वाले क्षेत्र में जलभराव वाले क्षेत्र की मिट्टी को पीट मृदा कहते हैं। ये मृदाएँ भारी वर्षा और उच्च आर्द्रता से युक्त उन क्षेत्रों में पाई जाती हैं जहाँ वनस्पति की वृद्धि अच्छी होती है। इन क्षेत्रों में मृत जैव पदार्थों की अधिकता के कारण मृदा को ह्यूमस और पर्याप्त मात्रा में जैव तत्व प्राप्त होते हैं। यह मृदा काली, भारी और अम्लीय होती है, जिसमें लवण और जैव पदार्थों की अधिकता परंतु फास्फेट और पोटास की कमी देखी जाती है। यह धान की खेती के लिए उपयुक्त मृदा है। यह मृदा मुख्यतः केरल राज्य में कोट्टायम जनपद के पश्चिमी भाग और अलपुझा जनपद के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। इन मृदाओं में जैव पदार्थों की मात्रा 40 से 50 प्रतिशत तक होती है तथा ये मृदाएँ सामान्यतः गाढ़े काले रंग की होती हैं। ये मृदा कई स्थानों पर क्षारीय भी होती है। दलदली मृदाएँ अधिकतर बिहार के उत्तरी भाग, उत्तराखंड के दक्षिणी भाग, पश्चिमी बंगाल के तटीय क्षेत्रों, उड़ीसा और तमिलनाडु में पाई जाती है। अम्लीय एवं क्षारीय मृदा। अम्लीय मृदा की उत्पत्ति अधिक वर्षा वाले स्थानों में होती है। इस मृदा में कच्चे जीवाश्म की अधिकता होती है, जिसके सड़ने से उत्पन्न कार्बन डाइऑक्साइड पानी के साथ मिलकर कार्बोनिक अम्ल बनाती है। जब मृदा में हाइड्रोजन आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है तो मृदा अम्लीय हो जाती है। चूने के प्रयोग द्वारा अम्लीय मृदा के कणों से हाइड्रोजन आयन बाहर आ जाते हैं। अम्लीय मृदा का पीएच मान 7.2 से कम होता है। चाय के बागानों के लिए गहरी अम्लीय और अच्छे जल निकासी वाली मृदा की आवश्यकता होती है। जल निकासी की पर्याप्त सुविधा होने के कारण ही इन बागानों को पर्वतीय ढाला ढालों पर लगाया जाता है। क्षारीय मृदा की उत्पत्ति कम वर्षा वाले स्थानों पर होती है। कम वर्षा वाले स्थानों पर क्षारीय लवण घुलकर पानी के साथ नष्ट नहीं होते, बल्कि ऊपरी सतह पर एकत्र हो जाते हैं। जब मृदा में OH आयनों की सांद्रता बढ़ जाती है तो मृदा क्षारीय या ऊसर बन जाती है। चूने के प्रयोग से क्षारीय मृदा से सोडियम आयन बाहर आते हैं। क्षारीय मृदा का पीएच मान सात से अधिक होता है। क्षारीय मृदाएँ राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, पंजाब एवं महाराष्ट्र राज्यों के शुष्क क्षेत्रों में पाई जाती है। इन अनुपजाऊ क्षेत्रों को रेह, कल्लर, ऊसर, रकार, धुर, कर्ल एवं चापेन आदि नामों से जाना जाता है। भारत में सर्वाधिक क्षारीय मृदा वाले राज्यों का घटता क्रम यूपी, गुजरात, हरियाणा और पंजाब है। सबसे ज़्यादा क्षारीय मृदा उत्तर प्रदेश में, उससे कम गुजरात में, उससे कम हरियाणा में और फिर उससे कम पंजाब में।
अधिक अम्लीय या अधिक क्षारीय मृदा फसलों के लिए उपयुक्त नहीं होती। तो ये तो हमने मृदाओं का वर्गीकरण पढ़ा। आगे वाले भाग में हम मृदा की समस्याएं और उनका आ, समाधान जानेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.